हेलो दोस्तों, आप सभी का मेरे चैनल पर एक बार फिर से स्वागत है। और रोज़ की दाल सब्जी से बोर हो गए हैं तो आज मैं आप सभी के साथ बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार Arabi patte ki recipe share करूंगी, जिसे आप देखते ही ज़रूर बनाएंगे और इसका स्वाद बहुत ही टेस्टी और लाजवाब होगा। तो चलिए फटाफट से रेसिपी स्टार्ट करते हैं। इसके लिए यहाँ मैंने लिए हैं आठ से दस Arabi ke patte. अभी बारिश के सीज़न में Arabi ke patte बहुत ही इजीली मिल जाते हैं और आप देख सकते हैं यहाँ मैंने Arabi ke patte के डंठल को अच्छे तरीके से कट करके इसे धो लिया है। और अब हम एक कटोरी लेंगे और अब हम इसमें दो बड़े चम्मच बेसन डालेंगे। आप बारीक या मोटा कोई भी बेसन का यूज़ कर सकते हैं। बेसन से Arabi ke patte में बहुत ही बढ़िया स्वाद और फ्लेवर आता है। और अब हम इसमें आधा चम्मच हल्दी ऐड करेंगे और आधा चम्मच या स्वाद अनुसार हम इसमें नमक ऐड करेंगे। तीखे के लिए एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे। तीखा आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और अब हम इसमें एक चम्मच भर के आमचूर पाउडर डालेंगे। आमचूर पाउडर की जगह आप नींबू का रस का भी यूज़ कर सकते हैं। दो चम्मच नींबू का रस डाल दें। और अब हम इन सभी मसालों को चम्मच से अच्छे से चलाते हुए मिक्स कर लेंगे, जिससे सारे मसाले बेसन में अच्छे से मिक्स हो जाएंगे। और आप देख सकते हैं सारे इंग्रेडिएंट अच्छे से मिक्स हो गए हैं। और अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा नॉर्मल रूम टेम्परेचर का पानी ऐड करेंगे। पानी डालकर हम इसे चम्मच से अच्छे से चलाते हुए मिक्स कर लेंगे और इसका एक थिक या गाढ़ा घोल बना के तैयार करेंगे। और आप देख सकते हैं यहाँ मैंने इसका एकदम बहुत ही बढ़िया और गाढ़ा बैटर बना के तैयार कर ली हूँ। और आप देख सकते हैं बैटर का कंसिस्टेंसी बिल्कुल ऐसा होना चाहिए। और अब हम इसे दो मिनट के लिए सेट होने के लिए रखेंगे। और अब हम एक प्लेट लेंगे और प्लेट के ऊपर एक अरबी पत्ता रखेंगे। अरबी पत्ते के डार्क वाले पार्ट को हम उल्टा रखेंगे और हल्के वाले ग्रीन कलर को हम ऊपर की तरफ रखेंगे। और अब हम इसमें एक चम्मच बेसन और मसाले का बनाया हुआ बैटर डालेंगे। बैटर डालकर हम इसे चम्मच से अच्छे से चलाते हुए पत्ते के ऊपर अच्छी तरीके से फैला लेंगे, जिससे बैटर हमारा अच्छे से फैल जाएगा। और अब हम इसे इस तरीके से ऊपर से मोड़ देंगे और इसके दोनों साइड को भी हम अंदर की तरफ मोड़ देंगे और इस तरीके से इसे रोल कर लेंगे। और पत्ते के किनारे पे बेसन का घोल लगाकर हम इसे अच्छी तरीके से पैक कर देंगे। और आप देख सकते हैं Arabi ke patte हमारे अच्छी तरीके से पैक हो गए हैं। और अब हम इसे इस तरीके से बना करके प्लेट में रखेंगे। और सेम तरीके से मैं आपको एक और बना के दिखाती हूँ। हम एक Arabi ke patte लेंगे और इसे इस तरीके से प्लेट पे अच्छे से फैला देंगे। इसके ऊपर बेसन का घोल या बैटर डालेंगे और बैटर को भी अच्छे से हम फैला लेंगे। और अब हम इसके पत्ते के ऊपर वाले भाग को हम अच्छे तरीके से फोल्ड कर देंगे और इसके सेम तरीके से ही किनारे वाले भाग को भी हम फोल्ड कर देंगे, जिससे बैटर हमारा बिल्कुल बाहर नहीं निकलेगा। और अब हम इसे ऊपर की तरफ से रोल करते हुए इसे नीचे की तरफ रोल करते हुए ले जाएंगे और अब हम लास्ट वाले किनारे को अच्छे से पैक कर देंगे। और आप देख सकते हैं सेम तरीके से यहाँ मैंने सारे पत्ते के रोल बना करके तैयार कर ली हूँ। और हमने जो इसमें आमचूर पाउडर का यूज़ किया था, इसके वजह से ये गले में बिल्कुल भी नहीं लगेगा और बिल्कुल भी इससे खुजली भी नहीं होगा। और अब हम एक तवा लेंगे, गैस ऑन करेंगे, तवा को अच्छे से गर्म होने देंगे और अब हम इसके ऊपर एक चम्मच सरसों का तेल डालेंगे। आप सरसों की तेल की जगह किसी भी और cooking ऑयल का यूज़ कर सकते हैं। और अब हम तवे के ऊपर ऑयल को अच्छे से फैला देंगे और तवा हमारा अच्छे से गर्म हो गया है। और अब हम उसके ऊपर एक एक करके सारे रोल रखेंगे और रोल डाल करके गैस का फ्लेम मीडियम कर देंगे और मीडियम फ्लेम पे हम इस रोल को अच्छे से डाल करके पकने देंगे, जिससे रोल हमारा बहुत ही अच्छी तरीके से बिल्कुल अंदर तक पकेगा। और आप देख सकते हैं मैंने सारे रोल को रख दिया है। और अब हम इसे कवर करके एक से डेढ़ मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे पकने देंगे। एक मिनट हो गए हैं और आप देख सकते हैं रोल हमारे अच्छे से पक गए। और अब हम इसे एक एक करके पलट देंगे और आप देख सकते हैं इसका बहुत ही बढ़िया सुनहरा कलर आ गया है। इसका मतलब हमारे रोल बहुत अच्छे से एक तरफ से पक गए हैं। और अब हम इसे एक एक करके पलट देंगे और इसे दूसरी तरफ से भी गोल्डन या सुनहरा कलर आने तक हम इसे फ्राई कर लेंगे, तैयार होगी। और अब हम इसे एक मिनट के लिए और ढक करके पकने देंगे। रोल जब तक हमारे पक रहे हैं तब तक हम एक मसाला बना लेते हैं। इसके लिए हम एक ग्राइंडिंग जार लेंगे और इसमें सात से आठ लहसुन की कलियां ऐड करेंगे, दो हरी मिर्च ऐड करेंगे। हरी मिर्च की जगह आप सूखी लाल मिर्च का भी यूज़ कर सकते हैं। और अब हम इसमें एक चम्मच जीरा ऐड करेंगे, आधा चम्मच सरसों के दाने ऐड करेंगे। यहाँ मैंने काली वाली सरसों का यूज़ किया है, आपके पास जो अवेलेबल है आप उसका यूज़ करें। और अब हम इसमें एक रफली कटा हुआ प्याज ऐड करेंगे और हम इसमें बिना पानी डाले इसका एक बहुत ही बढ़िया और थिक पेस्ट बना के तैयार कर लेंगे। और आप देख सकते हैं हमारा मसाला बनके तैयार हो गया है। और अब हम रोल को चेक कर लेंगे और आप देख सकते हैं रोल हमारे बहुत अच्छी तरीके से पक गए हैं।
और अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और रोल को हम दोनों तरीके से चेक कर लेंगे। रोल दोनों तरफ से गोल्डन सुनहरा कलर के फ्राई हो गए हैं और अब हम एक चॉपिंग बोर्ड पे रोल रखेंगे और रोल को हम इस तरीके से बीच में से कट कर लेंगे और इसे प्लेट में निकाल लेंगे। सेम तरीके से हम सारे रोल को एक एक करके इस तरीके से ही काट लेंगे और आप देख सकते हैं इसके बीच में बेसन बहुत ही बढ़िया तरीके से सीख गए हैं और हमने जो इसमें आमचूर पाउडर का यूज़ किया था उसकी वजह से ये बिल्कुल भी गले में नहीं लगेगा। और आप देख सकते हैं यहाँ मैंने सारे रोल को कट करके प्लेट में निकाल लिया है। और अब हम एक कढ़ाई लेंगे, गैस ऑन करेंगे और कढ़ाई को अच्छे से गर्म होने देंगे। एक से डेढ़ चम्मच सरसों का तेल डालेंगे और अब हम इसमें दो तेज पत्ता डाल और अब हम इसमें आधा छोटा चम्मच पाँच फोरन ऐड करेंगे और अब हम इसमें ग्राइंड किए हुए सारे मसाले ऐड करेंगे। हम इसे चम्मच से ऑयल में डालेंगे। ऑयल में डाल करके हम गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे और मीडियम फ्लेम पे हम इसे तेल में अच्छी तरीके से पकने देंगे या भुनने देंगे, जिससे प्याज और सारे मसाले हमारे अच्छे से पक जाएंगे और इसका बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। और अब हम मसाले में स्वाद अनुसार या आधा चम्मच नमक डालेंगे और अब हम इसमें डेढ़ चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे, जिससे धनिया पाउडर का बहुत ही बढ़िया इसमें फ्लेवर आएगा। और अब हम इसमें तीखे के लिए एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे। तीखा आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब हम इसमें बहुत ही बढ़िया कलर और खुशबू के लिए आधा छोटा चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे। और अब हम इसमें आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर ऐड करेंगे। और अब हम इन सभी मसालों को चम्मच से ही अच्छे से चलाते हुए मिक्स कर लेंगे, जिससे प्याज के साथ हमारे मसाले भी अच्छे से मिक्स हो जाएंगे और प्याज के साथ ही मसाले भी हमारे अच्छे से भुन जाएंगे। और अब हम इसमें बारीक कटे हुए दो टमाटर ऐड करेंगे। टमाटर ऐड करके हम इसे फिर से एक बार अच्छे से मसालों के साथ मिक्स कर लेंगे। और अब हम गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे और इसे ढक करके दो से तीन मिनट के लिए पकने देंगे। टमाटर को पकते हुए तीन मिनट हो गए हैं और अब हम एक बार फिर से इसे चेक कर लेंगे और आप देख सकते हैं मसालों के साथ टमाटर हमारे बहुत ही बढ़िया तरीके से पक गए हैं और एकदम सॉफ्ट हो गए हैं। हम इसे चम्मच से एक बार फिर से चलाते हुए अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। पानी ऐड करेंगे। यहाँ मैंने जिस जार में मसाला ग्राइंड की थी उसी जार में यहाँ मैंने एक कप पानी डाल करके इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। और अब हम इसे कढ़ाई में डालकर गैस का फ्लेम हाई कर लेंगे और हाई फ्लेम पे हम इसे अच्छे से मसालों के साथ चलाते हुए मिक्स कर लेंगे।
और अब हम इसे ढक करके सिर्फ एक मिनट के लिए रखेंगे, जिससे इसमें बहुत ही जल्दी और अच्छे उबाल आ जाएगा। और एक मिनट हो गया है, हम इसे चेक कर लेंगे और आप देख सकते हैं ग्रेवी में बहुत ही बढ़िया उबाल आ गया है। और हम इसे एक बार फिर से अच्छे से चलाते हुए मिक्स कर लेंगे। और अब हमने जो अरबी पत्ते के रोल बनाए थे सारे एक एक करके मसाले में डालेंगे और ग्रेवी में डालकर हम इसे एक बार फिर से अच्छे से चलाते हुए मिक्स कर लेंगे। इसमें एक चौथाई चम्मच गरम मसाला ऐड करेंगे। आप गरम मसाला की जगह किचन किंग मसाला का भी यूज़ कर सकते हैं। और अब हम गरम मसाला डाल के इसे अच्छे से चलाते हुए मिक्स कर लेंगे और सिर्फ एक मिनट के लिए ढक करके मीडियम फ्लेम पे हम इसे पकने देंगे, जिससे मसालों का फ्लेवर सब्जी में बहुत ही बढ़िया आएगा। एक मिनट हो गए हैं और आप देख सकते हैं सब्जी हमारी बहुत ही बढ़िया बनके तैयार हो गई है। इस तरीके से अगर आप अरबी पत्ते की सब्जी बनाएंगे तो चिकन फिश सभी भूल जाएंगे। आप इस तरीके से इस रेसिपी को घर पे ज़रूर ट्राई करें, बच्चे हो या बड़े सभी को बहुत पसंद आएगा। और स्पेशली बच्चे तो आपसे ये सप्ताह में दो से तीन दिन तो ज़रूर बनवा के खाएंगे। और अगर आपको मेरी वीडियो और रेसिपी अच्छी और हेल्पफुल लगी हो तो मेरी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अधिक से अधिक शेयर करें। और आप इस रेसिपी या इस सब्जी को रोटी, चपाती, पराठा, पूड़ी किसी के भी साथ खाएं, ये खाने में बहुत ही टेस्टी और लाजवाब लगती है। आप इसे स्पेशली चावल के साथ खाइए तो और भी ज़्यादा स्वादिष्ट लगेगी। और मेरी वीडियो को देखने के लिए thanks for watching. मिलती हूँ मैं आप सभी के साथ एक और नए रेसिपी में।